आप सब का तर्णा डिफेंस अकेडमी चैनल में स्वागत एंड आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अभी आप सब लोग के एक्जाम बहुत नजदीक हैं तो अभी सब लोग को भी पैन लेके बैट जीए आज जो है मैं कलर का टेस्ट पेपर करवारी हूँ और इंगलिश हिंदी दोनों में बहुत बच्चों की डिमांड थी कि मैडम आप इंगलिश में करवाईए तो इंगलिश और हिंदी आज दोनों में हैं ठीक है और उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को जादा से जादा लाइक एंड शेर कीजिए ठीक है तो उससे अब हम बिना टाइम वेस्ट के विए जो हमारा आज का टेस्ट पेपर स्टार्ट करते हैं हमारा जो फर्स सेक्शन रहेगा वो जीके का रहेगा ओल्मोस्ट यही होता है तो हमारा स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्योशन भारत में सरवादिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है बताइए केरल है उतर परदेश है बिहार है या इन में से कोई नहीं तो उप्शन हो जाएगा इसका बताइए उप्शन नमबर बी उतर परदेश जो है वो सबसे जाजा जनसंख्या वाला राज्य है सेकंड नमबर क्योशन निमन में से कौन सा देश भारत की पूरवतम सीमा से जुड़ा हुआ नहीं है बताइए चीन नेपाल पूतान और शिलंका तो शिलंका जो है वो भारत की पूरवतम सीमा widely नहीं है ठीक है अब देखो next भारत का रास्ट ये पकृश्य कौन सा है बताइए ये तो शायद आप को बताने की ज़रूरत भी नहीं कबूतर मोर गोरया या इन में से कोई नहीं तो जो मोर है वो आपका अंसर हो जाएगा option number B ठीक है अब देखो question number 4 बांगलादेश वर्ष में आ जा दुआ बांगलादेश जो है वो कब आ जा दुआ था तो 1971 में जो है वो बांगलादेश आ ज लीए गया था option number A अप देखो next question, next question है आपका air होती है भार सहीत होती है निरवात में होती है भार रहीत होती है या इन में से नहीं बताइए कोई भी नहीं तो air जो है वो आपकी भार सहीत होती है हवा में जो है वो भार होता है ठीक है आप देखो next question sodium का hourlycanic चिंड क्या है बताइए P, K, C, A या N, A तो sodium का N से डिनोट होता है तो N, A ठीक है, आप देखो next question next question है red pigment present in red blood surpluses is तो रुधीर में पाई जाने वाली लाल रख्त कनिकाओं में उपस्तित pigment जो है वो कहलाते हैं carotene, jetophyll, hemoglobin या ethosinin बताइए क्या होगा तो 8 का होगा आपका C, hemoglobin अब देखो next calcium hydroxide का racinic सुत्र क्या होता है बताइए C, A, O, H, 2 C, A, C, L, 2 C, A, C, O, 3 या none of these बताइए तो जो calcium hydroxide उसका racinic सुत्र हो जाएगा option number A, C, A bracket O, H, 2 ठीक है, अब देखो तंबाकू का मुख्य गटक क्या है बताइए तो तंबाकू का मुख्य गटक यह आपको पता है बहुत बार question आता है nicotine तंबाकू जो वो nicotine से related है अब देखो आपका math का section स्टार्ट हो रहा है ठीक है math का देखो first question है यदि M का 15% देखो M का 15% ठीक है और N का क्या 20% आपको क्या बताना है आपको M ratio N बताना है तो यह 100 से 100 कट गया अब 5 की table से काट लो 5 ती है 15 और 5 के 20 तो आपका M upon N कितना आ गया 4 ratio 3 यह 3 नीचे चला जाएगा N इधर आ जाएगा option number B जो है वो आपका answer हो जाएगा अब देखो next question थोड़ा सा small कर रही हूँ देखो आपको यह equation दे दियो और आपको x और y का ratio पूछ लिया तो आप इसको क्या लिख सकते हो 5x की square minus 13xy plus 6y की square यह दे दिया तो अब आप इसको क्या लिख सकते हो 5x की square minus 13 को लिख सकते हो आप 10 plus 3 लिख सकते हो ना तो 10xy minus 3xy plus 6y की square अब इन दोनों में आप common ले लो इन दोनों में क्या common ले सकते हो आप 5x common ले सकते हो ना तो यहाँ पे x बच गया और 2y पास दूनी 10 इन दोनों में आप क्या common ले सकते हो इन दोनों में ले लिया आपने 3Y माइनस का अब यहाँ पर आपके क्या बच गया है यहाँ लिख लेते हैं यहाँ पर आपके क्या बच गया यहाँ पर Y बच गया और यहाँ पर क्या जाएगा 3 दूनी 6 तो यहाँ जाएगा माइनस का 3 दूनी 6 2 और 1 y से 1 y कट जाएगा यहाँ पर बच गया आपका 1 y ठीक है अब देखो आपके 2 value हो गई इसमें 5x minus 3y और 1 हो गया आपका y minus 2y ठीक है ना तो आपको x और y का ratio बताना है तो ratio देखो 5x is equal to 3y तो आप इसको क्या लिख सकते हो x upon y is equal to 3 upon 5 एक तो value आगई इसकी 3 ratio 5 एक आजाएगी y is equal to 2 यह x है यहाँ पर x is equal to 2y तो यह y इसके नीचे चला जाएगा x y तो x upon y तो यह क्या आजाएगा आपका यह क्या यहाँ पर क्या mistake हो गई x y यह क्या बच गया x minus 2y तो x is equal to sorry यह x is equal to हो जाएगा 2y तो यह आजाएगा आपका 2 x क्या हो जाएगा आपका 2 और यह जो है वो x upon y देखो यह क्या हो जाएगा यह आजाएगा 1 तो एक आपकी हो गई 3 ratio 5 और दूसरा हो गया 2 ratio 1 तो आपका जो है यह वाला answer सही हो जाएगा बट इसमें 1 ratio 2 नहीं होगा इसमें उल्टा हो जाएगा 2 ratio 1 यह wrong दे रखा है तो आपका answer क्या आगया option number B यह एक mistake है यह इसको सही कर लेना तो आप देखो next question number 13 एक मेज को 517 रुपए में बेचने से 10% का लाब होता है तो मेज का क्रेम मुल्य कितना होगा देखो 517 में बेचने पर उसको 10% का profit होता है तो यह 110 के बराबर हो गया और उसको निकालना क्या है उसका क्रेम मुल्य निकालना है यह 0 से 0 गया 11.45 कितना हो गया 6 और 7 11.73 यह उसकी जो value है वो कितनी आगी 470 और उसकी निकालना है 400 सेंटीमेटर अब यह क्या बोल रहा है 400 सेंटीमेटर का कितना पर शेंटीमेटर होगा तो 20 इंटू 100 और डिवाइड बै आपको किसका निकालना है चार सो का तो 4 25 यह कितना आजाएगा पांच परसेंट, option number A जो है वो आपका answer हो जाएगा ठीक है, मैं आपको जादा से जादा try कर रही हूँ short trick से करवाने की हर question को ठीक है, देखो कोई धन चकरवर्दी ब्याज की दर पर 15 वर्ष में दुबना हो जाता है, ये भी मैं आपको एक ऐसी trick से करवाऊंगी कि आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं उसी दर पर वही धन कितने वर्ष में 8 गुना होगा, ये बोल रहा है कि चकरवर्दी ब्याज की दर पर कोई धन जो है, वो 15 वर्ष में कितना हो जाता है दुबना उसी दर पर, सेम रेट पर वही धन कितने वर्ष में जो है, वो 8 गुना होगा, तो आपको time पूछ लिया तो इसके लिए आप क्या करोगे, जो आपको आगे जो दिया जाता है कि इतना गुना हो जाता है ठीक है, ये किस की cube है, ये 2 की cube जो power में लिख सकते हो ना, आपको 8 को 2 की cube, तो इसमें आप क्या करो, जो ये 3 है power, इस power को जो ये उपर वाला समय है इससे multiply कर दो, 15 45, तो आपका इसका answer क्या आजएगा, 45 वर्ष, आपको कोई इतना solve करके देखने की ज़रूरत नहीं है सीधी सी trick है, कि ये 8 गुना है, तो 8 को आप क्या लिख दो, ये power में लिख सकते हो 2 की power 3, इस 3 को आप 15 से multiply कर दो, जो आपका वर्ष है, तो ये आजाएगा आपका 15 45, ठीक है आप देखो next question ये भी मैं आपको एकदम trick से ही बताऊंगी, देखो ये root 2 plus root 2 plus root 2, infinitive तक जब ये plus में होता है न तो अगर इसका कोई ऐसा जोड़ा बनता है, जिसमें 1 का difference हो, 2 का आप ऐसा क्या जोड़ा बना सकते हो, 2 का क्या बना सकते हो, 2 एकम 2 2 एकम 2 ठीक है, multiply करने पे 2 होगा और इसका दोनों का difference क्या होगा एक, अब ये sign ये infinitive के case में ही होगा अगर ये sign plus में है तो आपका answer 2 हो जाएगा, और अगर यहाँ पे sign आपके minus होते तो इसका answer 1 आता ठीक है, तो छोटा वाला और ये 2 plus है, तो बड़ा वाला तो इसका answer क्या आजाएगा, आपका option number c 2, ठीक है, ठाना easy, अब देखो question number 17, sine square theta plus cos square theta का मान क्या होता है, बताइए क्या मान होता है, ये तो आपको पता ही होगा क्या मान होता है, इसका मान होता है 1, इसका मान क्या होता है, एक ये तो आपके छोटे से के ही class में आने लग गया होगा, अब देखो next question, the value of आपको दे दिया, अब इसकी value निकालनी है आपको देखो, 0.07 plus आप इसको क्या लिख सकते हो, इसका तो क्या हो गया, इसको लिख सकते हो, आप 0.0 इन दोनों का 0 और इन दोनों का 2, ये 2 की root हो जाएगी न, है न, 2 की power है अब ये दोनों आपका क्या बन गया 0.0, इन दोनों का add करोगे 0.9, हो सके उतना short trick में, छोटे तरीके से करो, अब ये क्या आजाएगा आपका जब इसका root अटाओगे आप 0.3, इसका answer आजाएगा, इसका अनुपात लगा रखा है, ये 0.3 है ये सारे अनुपात है, sorry point है, ठीक है, option number B जो है, इसका answer हो जाएगा, ठीक है आप देखो next question अब next question क्या है, देखो next question में आपके देखो, A तो हो गई, इसमें 0.3 ठीक है और B हो गई आपके 0.3 0.2, ठीक है ये हो गई, अब आपको पता है, इसमें आपका ये क्या हो गया, ये 3-1 जैसा है, A की क्यूब minus B की क्यूब मान सकते हैं न, क्यूंकि हमने मान नहीं है इसको, आप देखो, A और B ये क्या हो रहा है A की स्क्वायर ये plus 0.02 को 0.03 से मल्टिप्लाई को करोगे 2 तीया छे, तो आपका क्या आएगा, ये आएगा तो यहां पे क्या है A इंटू B प्लस ये क्या आपका B की स्क्वायर है न, अब देखो अब आपका A की क्यूब माइनस B की क्यूब इसका फोर्मूला क्या होता है इसकी जो सम्मिका होती है वो क्या होती है A माइनस B A की स्क्वायर प्लस AB और प्लस B की स्क्वायर यह होती है, ठीक है तो अब आप इसको यह लिख सकते हो A की क्उब, B की क्उब इसकी जगह यह लिख दिया, अब नीचे यह लिख दिया A की स्क्वाएर, प्लस AB, और प्लस B की स्क्वाएर यह कटो जाएगा? अब बच गया क्या? A-B A-B बच गया तो A में से B को गटा दो 3 में से 2 गया 1 यह आपका अंसर क्या गया 0.01 option number B जो है वो आपका अंसर आ गया इसका ठीक है समझ में आया आप देखो next यह question क्या है देखो यह आपका intersection और union का जो chapter है ना उसका question है आपको 1 set A दे दिया 1 set B दे दिया आपको पूछ लिया इसका मतलब होता है जो यह बीच में U दे रखा है इसका मतलब है A union B तो आपको A union B पूछ लिया A union B जो है इसमें 2 चीजे होती है एक intersection एक union intersection तो आपका HCF की तरह होता है और union आपका LCM की तरह होता है इसमें जो है ना सारे ले लो A union B का मतलब क्या होता है इसमें जो सारे है ना वो सब ले लो मतलब एक बार ही लेना है दोनों में अगर वो चीज सेम रिपीट हो रही है तो वो एक बार ही लेनी है तो A union B आपका क्या हो जगा A, B, C और D क्योंकि C इसमें आ रहा था इसमें ले लिया तो इसमें नहीं लेना A, B, C, D A union B का मतलब यह ही होता है तो आपका अंसर आजाएगा option number C ठीक है? कोई गबराने की जरूरत नहीं है कि ऐसा question आगया तो हमें नहीं आएगा शोटकट की कौन सी होती है बताएगे विंडोज एक्स्प्लोर को खोलने के लिए शोटकट की तो विंडोज एक्स्प्लोर को खोलने के लिए शोटकट की जो है वो विंडो की प्लस E होती है विंडो की प्लस W विंडो की प्लस O कंट्रोल प्लस O तो इसको खोलने के लिए जो है वो आपकी option number A, window key plus E, जो है, window key plus E जो है वो आपको windows explorer को खोलने के लिए shortcut key होती है, ठीक है, अब देखो next, देखो, telephone lines पर digital data संचालित करके internet का access निमन लिखित दौरा प्रदान होता है, बताइए, least line दौरा, digital subscriber line दौरा, digital signal line दौरा या इन में से कोई नहीं, बताइए, तो telephone lines पर digital data संचालित करके internet का access है वो digital subscriber line दौरा प्रदान किया जाता है, option number B, ठीक है, समझ गए, अब देखो next question, एक unit के रूप में सहेजी गई जानकारी का संग्रेक क्या कहलाता है, file, folder, मतलब एक unit, एक साथ उसको assemble किया जाता है, एक जगह उसको collect किया जाता है, तो एक जगह आप collect करते हो, क्या बनाते हो उसकी, एक file बनाते हो ना, तो इसका क्या हो ज जाएगा, अब देखो next, देखो, computer में input के बाद जानकारी क्या कहलाती है, बताइए, computer में input के बाद, program, software, hardware और आकड़ा, computer में जब वो input डाल दिया जाता है, तो हम किसका wait करते है, output का, तो वो किसमें change करता है, वो उसको data में change करके ही, तो हमें output देता है, तो इसलिए इसक हो जाएगा, option number D, ठीक है, अब देखो next, in computer coding, power of two are used in, computer coding में दो की घात का प्रियोग, किसमें किया जाता है, ये तो बहुत easy question हमेशा है, ये किसमें किया जाता है, binary जो system है, उसमें किया जाता है, binary परनाली के रूप में किया जाता है, ठीक है, अब देखो, हमारा, जो है व computer का, ये section complete हो गया, अब हमारा section जो है, वो English का, English का इसमें main जो है, वो हिस्सा आता है, main portion, तो English के question जो है, वो थोड़े से ध्यान से समझे, मैं आपको एक एक चीज बहुत बारिकी से समझाऊंगी, ठीक है, देखो, In the following questions, some part of sentence have error, find out which part of the sentence has an error and select the appropriate option, if a sentence is free from error, select no error, ये बोल रहा है कि, question में आपको कुछ error दी है, किसी एक पार्ट में, यदि एक पार्ट में error है, तो आपको वो पार्ट बताना है नहीं है, तो आपको option number 4 करना है, no error, ठीक है, अब देखो, ये पढ़ते हैं, these are super interesting activities, keep your little one engaged, thrilled or off, मेरी कुछ, these are super, ये जो interesting, जो activities है, जो रोमांचित, जो गतिवीदिया है, keep your little engaged, आपको thrilled or, आपको रोमांचिक, रोमांचित और, मतलब टीवी में, बहुत आपको engaged रखती हैं, ये, व्यस्त रखती हैं, तो keep कुछ interesting, तो यहाँ पे देखो, अगर आपको दिख रहा हैं, तो little जो है, वो uncountable noun के लिए use होता है, uncountable, तो यहाँ पे little की जगे, a few होगा, a few जो है, वो हमारे countable noun के लिए use होता है, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, a few, तो आपके किस पार्ट में mistake होगी, option number B, little के जगे यहाँ पे आएगा, a few, a few, countable noun के लिए use होता है, ठीक है, अब देखो next, देखो, एक और error का पार्ट है आपके, इसमें भी आपको वही error बतानी है, Since they got something different each month, they keep coming back to it, no error, यह बोल रहा है कि Since they got something different, मतलब उसे हर महीने कुछ अलग प्राप्त होता है, They keep coming back to it, तो वो क्या आ जाता है, वापस आ जाता है, तो they get, यह पूरा sentence आपने read out करा है, यह किसमें आपका, present tense में है, तो present tense में है, तो यहाँ पे past की आपकी, जो है, main verb वो क्या कर रही है, तो इसलिए यहाँ पे get की, goat की जगए, आपके क्या जाएगा, get, option number one जो है, इसम देखो next, देखो, they look like, इसमें आवर आएगा, आवर साएगा, अस आएगा, या वी आएगा, they look like, क्या जाएगा, option number c, us, they look like us, वे जो है, वो हमारी तरह दिखते हैं, us, us जो है, यहाँ पे objective case है, क्या है, objective, यहाँ पे like के साथ हमेशा objective case आता है, ना कि subjective case आता है, इसलिए subjective case यदि हम कर देंगे, तो वो wrong हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम us लगाएंगे, क्योंकि like के साथ always use objective case, ठीक है, समझ गए, अब देखो next, देखो, बोथ सुशान्त, ब्रेकिट, रोहित, आर हैंसम, बोथ सुशान्त, एंड, यहाँ पे क्या जाएगा, आपका एंड, option number B, यह कुछ conjunction होते हैं, जो use होते हैं, not only, but also, तो यहाँ पे आपका use हो गया, बोथ सुशान्त, एंड, रोहित, कि दोनों, सुसान्त और रोहित, दोनों ही सुन्दर हैं, तो इसका क्या जाएगा, आपका option number B, ठीक है, अब देखो next, देखो, in the following question, out of the given four alternatives, select the one which best express the meaning of given word, यह बोल रहा है, कि आपके कुछ word दिये हैं, उसके कुछ alternative हैं, तो आपको उसका same meaning बताना है, कि उसका जो होगा, वही इन चारों में से एक का answer होगा, आपको उसका synonym बताना है, simple सब्दों में उसका synonym बताना है, उसका समानार्थी सब्द बताना है, ठीक है, आप देखो, सबसीड का मतलब होता है कम होना या इसको बोल सकते हैं शान्त होना भी बोल सकते हैं ठीक है? तो आपका देखो डी सेंट का मतलब भी क्या होता है? कम होना तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A क्योंकि एनलार्ज का मतलब क्या होगा? बड़ा, प्रोनोलोग का मतलब लंबा और एन, सेंट का मतलब हो जाएगा आपका उपर चड़ना तो इसलिए इसका आंसर है वो option number A हो जाएगा ठीक है? क्योंकि हमें उसका synonym बताना था आप देखो next वाले में भी क्या बताना? आपको select the one which best express मतलब same meaning बताना है इसका भी तो event का मतलब क्या होता है? event का मतलब होता है आक्रमन करना क्या? आक्रमन करना तो देखो abuse का मतलब आपको पता है गाली देना होता है trash का मतलब क्या होता है? कच्रा होता है revenge reverse का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर और shirt जो है यह क्या हो जाएगा आपका टुकड़ा इसका मतलब क्या होता है टुकड़ा तो option नमर B जो है वो आपका answer हो जाएगा देखो अब Question number 32 In the following question, out of given four alternative, select the one which best expressed इसका भी आपको क्या बताना है, same meaning बताना है तो steady का मतलब क्या होता है नियमित, क्या होता है नियमित, मतलब regular Valundrable का मतलब क्या होगा आपका, Valundrable का मतलब होता है चपेट में आना किसी चीज़ के Flexible मतलब लचीला, ठीक है, और abinding का मतलब क्या होता है नियमित, क्या होता है नियमित, ठीक है और वोबली का मतलब क्या होता है एस्थिर जो नियमित नहीं हो जो स्थिर नहीं हो तो option number C जो है वो आपका answer हो जाएगा ठीक है समझ में आया एक-एक हर चीज को आपको अच्छे से समझाने की कोशिश कर रही हूँ तो इसको अच्छे से समझे अब देखो इसमें आपको क्या बताना है इसमें आपको opposite बताना है opposite immaculate immaculate का मतलब क्या होता है गंदा क्या होता है immaculate immaculate sorry sorry मैंने wrong बता दिया opposite बताना है नीचे वाले का बता दिया देखो immaculate का मतलब होता है आपका switch साफ क्या होता है साफ अब आपको इसका उल्टा बताना है गंदा ठीक है क्लीन का मतलब तो आपको पता ही है साफ ब्राइट का मतलब भी आपको पता है चमकना प्योर का मतलब भी शुद तो आपका बचा क्या एक फाउल का मतलब क्या होता है आपका गंदा आपको opposite इसका एंटोनियम बताना था तो गलती से मैंने उपर वाले का नीचे वाले का बता दिया था तो immaculate का मतलब क्या होता है स्वच, साफ और foul का मतलब क्या होता है गंदा ठीक है देखो next In the following question, out of given four alternatives, select the one which is opposite इसमें भी क्या बताना आपको opposite Impute, impute का मतलब क्या होता है दोश लगाना, क्या होता है दोश लगाना दोश लगाना किसी के उपर आरोप लगाना और defend का मतलब क्या होता है अपने आपको बचाना तो इसका answer क्या हो जाएगा, 34 का हो जाएगा option number A, defend accuse का मतलब भी आरोप लगाना होता है, assign का मतलब भी होता है और blame का मतलब भी आरोप लगाना ही होता है तो इसलिए option number A जो है वो आपका answer हो जाएगा आप देखो next next में भी आपको क्या बताना है, next में भी आपको opposite उसका intonium बताना है force एक का मतलब क्या होता है, त्यागना, किसी चीज को त्यागना, छोड़ना ठीक है, अब देखो forgo, give up और revert, ये चार है तो इन तीनों का मतलब क्या होता है, इन तीनों का मतलब क्या होता है, त्यागना ही, desert, forgo, give up, छोड़ना revert का मतलब क्या होता है, revert, वापस आना, revert का मतलब क्या होता है, वापस आना force एक मतलब छोड़ना, त्यागना और revert मतलब वापस आना option number D जो है वो आपका answer हो जाएगा चीक है अब देखो next in the following question out of the four given alternatives select the alternative which best express the meaning of the idiom phrase आपको idiom phrase दे दिये और आपको एक जो है वो आपको perfect जो idiom जो है आपका जो मुहावरा है उसका आपको 60 का answer बताना है कि उसका meaning क्या निकल रहा है to doctor the account to doctor the account का मतलब यहां पे क्या है खातों में हेरा फेरी करना क्या करना खातों में हेरा फेरी करना ठीक है तो इसका answer क्या हो जाएगा very costly treatment मतलब बहुत ज़्यादा costly treatment high class treatment यह भी मतलब बोथ high level का treatment auditing of account accounts की देख रेक करना auditing उसकी जाच करना बट यह to manipulate the account to manipulate the account का मतलब क्या होगा खातों में हेर फेर करना खातों में इदर उदर चीजे जो है वो wrong करना तो आपका answer क्या हो जाएगा to doctor the account का to manipulate the account option number B ठीक है देखो next एक question और है इसी टाइप का आपके on the brink of disaster बताईए on the brink of disaster मतलब विनाश के कगार something still in hand कुछ भी भी आपके हाथ में natural destruction मतलब प्रकरती का कुछ खराब होना to die मरना very close to failure मतलब विनाश के कगार पर इसका क्या हो जगा very close आप failure के मतलब आपको unsuccess जो है उसके बहुत करीब है तो option number D जो है वो आपके answer हो जाएगा देखो next अब देखो next question में क्या है ये question थोड़ा सा ध्यान से समझना ये थोड़ा सा हो सकता है कि आपको कम समझ आए बट try करूंगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा improve the brasscated part of sentence इस sentence इसके part को जो वो आपको क्या करना है जो bracket में जो partner इसकी जगे क्या आएगा correct वो बताना है तो देखिए nothing show on the intapness of the state more than unpreparedness in the face of predictable event तो यहाँ पे क्या देख रखा है यहाँ पे आपका जो show on का मतलब है दिखावा तो इसका जो meaning है वो क्या है nothing show on the in aptness of state more than the unpreparedness in face of predictable event यह क्या बोल रहा है कि unpredictable event जो अपेक्षित घटनाएं है उनके जो चहरे के बिना अपेक्षित घटनाओं के चहरे के बिना जो nothing the in tapness मतलब क्या है चहरे के बिना किसी भी शर्त के जो of the state राज्ये की जो एयोग्यता है in aptness मतलब एयोग्यता से कुछ भी नहीं दिखाई देता है unpreparedness मतलब उसका कुछ भी तयार नहीं है उससे कुछ भी दिखाई नहीं देता है show on का मतलब होता है दिखावा और यहां पे आपका आएगा दिखाई देना दिखाई देता है तो आपका answer आजाएगा option number c shows up show आपका मतलब होता है दिखाई देता है तो मतलब अपेक्षित घटनाओं के चहरे के बिना जो भी आपके predictable जो event है जो आपको पता है कि अकर होने वाले हैं उनके जो चहरे हैं उसके बिना किसी शर्त के राज्य की एयोग्यता से कुछ भी नहीं दिखाई देता है तो इसलिए यहां पे जो show on है वो आपका रोंग हो जाएगा और answer number c shows आप जो है वो आपका answer हो जाएगा अब देखो next question यह एक question और है इस तरह का देखो इसको भी अच्छे से समझना prohibitionary order will not enforced with the government evidently viewing the looming protest as pressure relief valves instead of as trigger points for violence यह बोल रहा है कि will not ठीक है यहां पे जो है prohibitionary order जो है वो मतलब निशेद आ गया prohibitionary मतलब किसी चीज को रोकना तो उसको रोकने का enforced मतलब आदेश जो है वो लागू हो गया तो हो गया मतलब हो चुका है तो यहां पे क्या आएगा आपका word note क्या आएगा word note will note की जगे क्या आएगा word note option number a तो यह क्या बोल रहा है कि निशेद आ गया prohibitionary मतलब किसी चीज को रोकना उसके जो आदेश है वो लागू होगे with the government evidently की with the government है वो सपस्त रूप से जो है जो उबरते विरोध है looming protest as per relief को हिंसा के लिए बढ़काने वाली जो कुरसी है instead मतलब बजाए राहत relief के वोल्व के रूप में दिखाई देती है ठीक है trigger point for violence क्या बोल रहा है यह निशेदाग्या के जो आदेश लागू हो गए है क्योंकि सरकार जो है वो सपस्त रूप से जो उबरते जो विरोध है उसकी हिंसा के लिए for violence हिंसा के लिए जो बढ़काने वाली कुरसी है उसकी बजाए instead की बजाए जो राहत की जो वोल्व है वो दिखाई देते है मतलब government जो है वो aware नहीं option number a जो है वो आपका answer हो जाएगा इसमें अब देखो next देखो next में आपको क्या बुला है in the following question out of four given alternatives select the alternative which is best substitute of the phrase phrase का best substitute बताना है आपको क्या बताना है phrase का best substitute की मतलब उसका substitute क्या होगा हम इसको एक line में लिख सकते हैं उसको हम एक word में क्या लिख सकते हैं a place where arms are kept arms का मतलब होता है आपके हतियार वो जगह जाए पे आपके हतियार रखे जाते हैं उसको क्या बोलते हैं शास्त्रा गार इसको क्या बहूलेंगे सास्त्रा गार तो auditory का मतलब तो क्या हो जाएगा kardeşim पालन जो है वो हो जाएगआ एकुरी का मतलब क्या हो जाएगा एचूरी का मतलब स्रवन्ट समंदी जो सुनने योग है और एपूरेरी जो है वो मुनसी ठीक है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा option number B और मौरी देखो next ये तो आप सबको ही पता है ये चीज भी नहीं पता तो मतलब मैं सोच नहीं सकती कि आपको फिर कुछ नहीं आता लेकिन ये मुझे पता है सब बच्चों को पता होगा a medical examination of a dead body क्योंकि मेरे पास जो students study कर रहे है न वो बहुत fast है और उनको ये तो obviously बहुत intelligent ऐसा भी student a medical examination of a dead body dead body का जो medical examination है उसको क्या जब भी किसी की death हो जाती है तो आप क्या सुनते हो कि उसको वो जो बोडी है वो पोस्ट मॉटम के लिए गई हुई है तो इसका जो है option number B हो जाएगा पोस्ट मॉटम ठीक है क्या हो जाएगा option number B पोस्ट मॉटम ठीक है आप देखो next question समझ गए next question में आपको क्या दिया है 42 में in the following question a word has been written in four different ways out of which only one is correctly spelled select the correctly spelled word आपको एक spelling सही दिये बाकी रोंग दिये आप देखो 8 की spelling दिये 8 E I G H T H तो आपको यही वाली सही है E A I G H ये भी रोंग है ये भी रोंग है ये भी रोंग है तो option number A जो है वो आपका सही हो जाएगा ठीक है देखो next इसमें भी आपको एक spelling सही दिये बाकी की रोंग दिये grammar grammar G R A W M E R होता है या AR होता है G R A W M U R E D ये तो रोंग है ये भी नहीं होती इन दोनों में से बताइए कौन सी होगी बताइए यहाँ पर A आएगा या E आएगा E की तरफ कितने students है प्लीज comment section में लिखिए तो जो जो जिस जिसने E के लिए बोला है वो रोंग है और A के लिए जिस students ने बोला है वो सभी right है ठीक है आभी देखो next अब आपको क्या करना है इसमें rearrange करना है इस sentence के अंदर rearrange the parts of the sentence in correct order ठीक है अब आपको ये जो sentence है पूरा complete करना है कि इसके बाद कौन सा sentence हैगा if you sun responsibility sun responsibility का मतलब क्या होता है सबसे पहले तो जब आप अपनी जिमेदारी से दूर होते हैं अपनी responsibility से दूर है अब देखो accept salary in some way or other you have to if you sun responsibility तो इसके आगे क्या लग जाएगा आपके आपको पता है subject आएगी you have to accept salary in some way or other if you sun responsibility यदि आप अपनी जिमेदारी से दूर है तो आपको अपनी जो गुलामी है salary का मतलब क्या होता है गुलामी अपनी जो गुलामी है वो आपको some way या other उसको किसी भी way में या किसी अदर तरीके से आपको जो है वो accept करनी होगी ठीक है करनी पढ़ती है तो इसका answer क्या हो जाएगा सबसे पहले R उसके बाद P उसके बाद Q तो option number D जो है वो आपका answer हो जाएगा R P Q ठीक है देखो next समझ में आया है ये देखो next Digital India Program Government of India to make this is a big step taken by country a digitally empowered company ये बोल रहा है Digital India Program Digital India Program जो Digital India जो इसका program है भारत का is a big step ये एक बहुत बड़ा step है taken by the जो कि लिया गया है किसके द्वारा लिया गया है Government of India to make this भारत की सरकार के द्वारा to make this इसको बनाने के लिए country a digital empowered country देश को एक digitalized country बनाने के लिए ये एक बहुत बड़ा step लिया गया है Indian Government के द्वारा Digital India Program इसलिए इसका क्या हो जाएगा Q सबसे पहले उसके बाद P उसके बाद R तो ये कौन सा answer है आपका option number a जो है वो आपका answer हो जाएगा अब देखो अब आपके ये एक पहरे graph है उस पहरे graph में आपको कुछ blanks दिये हैं अब आपको उन blanks का जो है वो answer करना है एक बार मैं आपको ये दिखा देती हूँ first फिर उसका जो है वो answer दिखाऊंगी ठीक है इसको मैं ज्यादा छोटा करूँगी तो आपको दिखेगा नहीं एक बार इसको थोड़ा बढ़ा करके ही पढ़ लेते हैं फिर first bracket जो है वो पढ़ेंगे ठीक है देखो today when India is देखो today when India is free bound restricted chain बताइए कि आज जो इंडिया है वो क्या है free है bound है restricted है या chained है तो आज इंडिया क्या है आपका free है option नमबर A जो है इसका answer हो जाएगा इंडिया जो है वो क्या है free है इंडिया क्या है आपका free है ठीक है first में क्या जाएगा free अब देखो आगे का पढ़ते हैं आगे का क्या है देखो यहां तक हो गया these officials representing all government departments are very close to the most corrupt businessmen यह क्या बोल रहा है कि today when India is free आज भारत क्या है आजाद है these officials representing all government department सभी government department के जो official जो प्रतिनी दित्व हैं क्या है these official representative government सरकारी जो विभाग है उनके जो भी official जो प्रतिनी दित्व हैं are very close to most corrupt businessmen वो क्या है जो most जो corrupt जो हिंसावादी जो businessmen है वैवसाई हैं उनके बहुत निकट हैं बहुत close हैं आज कल आप देखते हो कि कोई भी जो है वो businessmen बड़े बड़े businessmen होते हैं पैसे वाले होते हैं वो सब चीजे उनके हाथ में होती है आज कल जो है वो क्या देते हैं पैसे देते हैं और उनका काम हो जाते हैं तो उसी के उपर है ये कि जो सारे जो official जो representative हैं जो प्रदिनित्व हैं वो जो हैं वो जो corrupted business men है जो website हैं उनके बहुत close हैं उनके बहुत निकट हैं who are to break it to let any opportunity of amazing profits who are to देखिए who are to break it to let any opportunity ethical ethical मतलब netic unscrupulous unscrupulous का मतलब क्या होता है principle मतलब सिधान तो trustworthy मतलब जो है वो trust रखने वाला ठीक है तो इसका answer क्या हो जाएगा unscrupulous unscrupulous का मतलब होता है आपका बेइमान क्या होता है बेइमान unscrupulous का मतलब होता है बेइमानी तो मतलब who are to unscrupulous to let any opportunity वो मतलब बेइमानी से भी किसी भी तरीके से उस अवसर को जो है वो जाने नहीं देना चाहते हैं वो बेइमानी से भी उस अवसर को पाना चाहते हैं आप देखो नीचे वाला भी यही ठाना of opportunity of amazing profits in flats, rises, slip या surges of amazing profit इसमें क्या आएगा आपका in flats का मतलब होता है avmullion करना, rises का मतलब होता है create करना और surges का मतलब होता है avvish, slip का मतलब होता है परची of amazing profit मतलब इसका मतलब यह था कि who are to unskplash, मतलब बेइमानी से भी किसी भी opportunity को जो है वो खोने नहीं देना चाहते हैं वो उसको next, कहा तक हो गया आपका, amazing profit, अब देखो next, this collusion broadness the base of the vicious circle, vicious circle मतलब brastavadi जो circle है वो, and corruption spreads like wild fire to bracket the entire society, the collusion broadness, जो यह collusion का मतलब होता है मिली भगत, collusion का मतलब क्या होता है, मिली भगत, जो यह मिली भगत, जो vicious circle, जो दूश चक्र है, broadness, the base of, वो क्या हो रहा है, उसका जो base है, broadness मतलब, विस्तृत, वो क्या है, बढ़ रहा है, and corruption spread, और corruption, जो है, ब्रस्टा चार, spread, fell रहा है, like wild fire, यह आपकी एक phrase है, like wild fire, जंगली आग की तरह है, अब आगे देखते हैं, इसमें क्या आएगा, to, like wild fire, to, complete मतलब, पूरा, finish मतलब, समाप्त होना, detorate का मतलब होता है, detriate का मतलब होता है, detriate का मतलब भी बिगाड़ना होता है, और engulf का मतलब होता है, निगल जाना, तो option number C, like wild fire, engulf the entire society, जो ब्रेस्टाचार इतना फैल रहा है कि पूरी society जो है, उसको क्या कर रहा है, जंगली आग की तरह है, निगल रहा है, वो अपने control में ले रहा है, ठीक है, आप देखो, कहां तक हो गया, यहां तक हो गया, भी आगे पढ़ते हैं, the political and social guardians depend only to, depend only too much on the richer communities, जो political, जो राजनितिक और जो social, जो शामजी guardians है, ठीक है, गार्जियन्स हैं, वो depend करते हैं, जो मतलब political और social, जो जो गार्जियन से हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं जो अथोरिटी है वो किस पर डिपेंड करते हैं उनली टू मच रीचर कम्यूनिटी मतलब जो अमीर जो कम्यूनिटी जो होती हैं जो अमीर समुदाय होते हैं क्योंकि वो उनको पैसे देते हैं उनको घूस देते हैं तो उ वे जो है वो क्या करती हैं दोहरे रूप को दिखाते हैं इंडीवल मतलब दोहरे दोहरे रूप को दिखाते हैं वाइल इस कम्यूनिटीज खोल्ड एंटायर सोसाइटी ये कम्यूनिटी जो है वो पूरे सोसाइटी को मतलब होल्ड करके रखती है ये जो समुदाय है जो ये रीचर कम्यूनिटी वाला जो समुदाय है ये पूरे जो एंटायर सोसाइटी पूरे मतलब सोसाइटी को क्या करत और रैंसम का मतलब होता है बंदन मुक्ती, तो इससे क्या हो जाती है, गोर्मेंट को बंदन मुक्ती मिल जाती है, गोर्मेंट के किसी तरह का कोई कोई बंदन नहीं होता, ठीक है, तो इसका हो जाएगा, option number D, ठीक है, ठीक है, आपके 50 questions हो गए आज, I hope आपको अच्छे लगे होंगे, try कि आपको best से best तरीके से, short से short तरीके से समझाने की, class को पूरा end तक देखिए, clerk की आपकी demand थी, कि मैडम clerk का करवाओ, English में भी करवाओ तो आज मैंने दोनों आपकी requirement पूरी करी हैं, तो आप जादा से जादा class को देखिए, share कीजिए, कोई भी problem हो किसी भी question में, तो आप मुझे comment section में लिख दीजेगा, मैं आपका question जो हो solve करके, आपको फिर से भेज होंगी, ठीक है, and thank you so much, मेरी video को देखने के लिए, and मेरे पढ़ाने के तरीके को पसंद करने के लिए, bye bye, कल फिर मिलेंगे, इसी time पे,